Hi everyone, welcome back to my channel. तो दोस्त, ये video हमारी एक कंस्ट्रक्शन साइट का है जो कि भदोही मार्केट के पास में पड़ता है, चौरी बाज़ार। तो वहाँ की ये कंस्ट्रक्शन साइट है। इसके पहले एक दो video मैंने यहाँ का डाला भी था, तो वो video जो था अभी इनकम्प्लीट था शेड, अभी काफ़ी काम बचा हुआ था, लेकिन आज जो है यहाँ का पूरा काम जो है फाइनल हो चुका है। तो इस video में हम बात करेंगे कि आज के टाइम पे प्रेजेंट में और इस टाइम पे अगर चार हज़ार बर्ड्स का आप बॉयलर जो है चार हज़ार बॉयलर बर्ड्स का अगर आप शेड बनवाते हैं तो इस तरीके का जो शेड बनता है, जो फ्रेम वर्क पे बनता है, सेंटर में कोई भी सपोर्ट नहीं दिया जाता, केवल साइडों में सपोर्ट रहता है। और इस तरीके का एक बढ़िया और बेहतरीन फार्म बनाने के लिए क्या खर्च आता है आज के टाइम पे। तो अभी यहाँ का लगभग सारा काम कंप्लीट हो चुका है, केवल काम रह गया है बर्तन लटकाने का, तो वो भी हो जाएगा, अभी एक दो दिन में आ जाएगा। तो हम लोगों का काम पूरा फाइनल हो चुका है। तो इस video में हम बात करेंगे कि टोटल किस काम को करने में कितना पैसा लगा हुआ है। तो ये काम जो है हमारी टीम के द्वारा हमने फाइनल किया है इसको। तो video में जो भी नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। ऐसे ही video मैं अक्सर अपने चैनल पे डालता रहता हूँ ताकि आपको एक जेन्युइन जानकारी मिल सके कि ऐसा पक्का शेड बनाने में कितना पैसा खर्च होगा आज के टाइम पे। तो चलिए सबसे पहले मैं बता दूँ कि इसमें जो भी लोहे की पाइपें लगी हुई हैं इस फार्म में, वो सब टोटल जो पाइपें हैं सारी स्क्वायर पाइपें हैं और साइड से इस फार्म की जो हाइट है वो आठ फीट है। तो लोहे की पाइपें जो लगी हुई हैं वो एक लाख पैंसठ हज़ार की टोटल, और इस सीट की लंबाई जो है दो सौ पचास फीट है और चौड़ाई जो है बीस फीट है ओनली। पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का ये फार्म है, करीब करीब इसमें चार हज़ार बच्चे आएंगे ठंडियों में और गर्मी में थोड़ा सा कम हो जाएंगे। और जो पतरा लगा हुआ है वो बारह फीट ही पतरा लगा हुआ है इस शेड में, केवल एक पतरा एक लाइन एक तरफ से और दूसरी लाइन दूसरी तरफ से, फार्म के आधे आधे में बारह फीट ही पतरा लगा हुआ है। टोटल एक लाख पैंतालीस हज़ार का पतरा हो गया। और गिट्टी बालू सीमेंट सरिया में जो लगा हुआ है एक लाख चालीस हज़ार, सारा कुछ मिला करके। और जो राजगीर का काम था उसके लिए पच्चीस हज़ार रुपये लगा है। प्लम्बिंग का जो सामान था, प्लम्बिंग वर्क, टंकी हो गया, पाइपलाइन के लिए हो गया, ये सब सामान बाईस हज़ार रुपये का करीब। पर्दा और रस्सी मिला करके करीब दस हज़ार रुपये का। मिट्टी का कार्य जो है करीब पचहत्तर हज़ार रुपये का हुआ है, क्योंकि इसमें मिट्टी फिलिंग करीब तीन फीट चार फीट हुई है, काफ़ी मिट्टी फिलिंग हुई थी। और जो वायरिंग हुई है, लाइट की वायरिंग और बल्ब वगैरह, ये सारा होल्डर बोर्ड वही सारा वायर लेकर के करीब पंद्रह हज़ार रुपये इसमें खर्चा हुआ है। इन्वर्टर में बाईस हज़ार रुपये और जो इसमें साइड जाली लगी हुई है वो करीब बीस हज़ार रुपये की। और जो इनको चिक्स को खाने पीने के लिए जो बर्तन लगेंगे वो करीब तिरसठ, चौंसठ हज़ार रुपये का ये हो जाता है। तो ये सारा कुछ मिला करके करीब सात लाख दो हज़ार रुपये आ रहा है। जो इसमें बर्तन लगने हैं वो थोड़ा सस्ती क्वालिटी के हैं। तो जो ये साठ तिरसठ हज़ार रुपये इनका खर्चा हो रहा है, ये करीब एक लाख के आसपास जाता है, क्योंकि इसमें जो ड्रिंकर है वो जंबो ड्रिंकर है और दो सौ साठ रुपये का पर पीस का ये ड्रिंकर है और जो फीडर है वो एक सौ साठ का है और जो चिक्स ड्रिंकर फीडर है वो करीब पचास पचपन के रेशियो वाला है। तो जिसमें कितना भी लोकल आप बर्तन लेंगे तो करीब करीब तीन चार साल तो बड़े आराम से चल ही जाता है। अगर अच्छा लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, दस बारह साल तक कोई दिक्कत आती नहीं है इस तरीके के बर्तनों में। तो साइड से आप देख सकते हैं किस तरीके से जाली और पर्दे के लिए व्यवस्था की गई है, एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से, ताकि फ्यूचर में आपको कभी दिक्कत ना आए कोई भी काम करने के लिए। पर्दा खुलने बंद करने के लिए आपको व्यवस्था अंदर से ही है, आपको बारिश में और जो है धूप में बाहर नहीं आना पड़ेगा पर्दा खोलने या बंद करने के लिए। और अगर आप भी इस तरीके का शेड बनवाना चाहते हैं तो हमारे पास पूरी टीम है। हम लोग फार्म अपने आसपास बहुत ही फार्म जो है बनाए हुए हैं। ज़्यादातर काम हमारे बिहार में और अपने आसपास ज़िलों में यहाँ पे चल रहे हैं। और ईसी शेड हो गया, लेयर फार्म हो गया, ओपन फार्म हो गया, सभी फार्मों का एक अच्छा नॉलेज है हम लोग को बनाने का और एक बेहतरीन फार्म बना के देते हैं। तो आपको भी बनवाना है तो हमारे नंबरों पे आप संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले video में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।